तो स्वागत है सभी का Exams with MS YouTube channel पर। आज के इस वीडियो में सॉल्व करने वाले हैं हम वार्षिक परीक्षा कक्षा 9 का social science SST का ये पेपर हम देखने वाले हैं। आपकी वार्षिक परीक्षा के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो इसको सॉल्व करके जरूर जाना बच्चों। इसी के अकॉर्डिंग इसी के आसपास पेपर आते हैं, इसी प्रकार के इसी आधार पे आपको तैयारी करनी है। इसी से मिलते जुलते पेपर आ रहे हैं। इसका कोड है ए फिफ्टीन थाउजेंड, ठीक है, ए पचास हजार। तीन घंटे पंद्रह मिनट का पेपर है, सत्तर नंबर का। निर्देश यहां पर लिखे गए हैं, पंद्रह मिनट पेपर को पढ़ने के लिए दिए गए हैं। बीस नंबर के ओएमआर के प्रश्न हैं, पचास नंबर के कॉपी पर लिखने वाले प्रश्न हैं। मानचित्र मानचित्र संबंधी दो प्रश्न हैं बच्चों, जो कि मैप पर करना है। प्रत्येक प्रश्न के लिए निर्धारित अंक उनके सामने लिखे हुए हैं। दिए गए मानचित्र, दिए गए मैप को उत्तर पुस्तिका के साथ मजबूती से बांधना आवश्यक है। संलग्न मतलब बांधना आवश्यक है ताकि वो अलग ना हो। तो बच्चों ये यूपी बोर्ड का पेपर है, लेकिन बाकी सभी स्टेट बोर्ड जैसे Bihar board, Jharkhand board, Uttarakhand board, Haryana board, Rajasthan board, MP board, UK board, JAC board, Chhattisgarh board, सभी बोर्ड के लिए इंपॉर्टेंट है। तो वीडियो को लास्ट तक देखना और अपने दोस्त को शेयर कर देना। तो सबसे पहले ओएमआर के प्रश्न यहां पर देखो दिए गए हैं बच्चों की। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दिए गए निर्देश के अनुसार ओएमआर शीट पर अंकित करना है। पहला प्रश्न आता है कि फ्रांस की महिलाओं को मताधिकार कब प्राप्त हुआ? मताधिकार का मतलब बच्चों होता है वोट देने का अधिकार। फ्रांस की महिलाओं को वोट देने का अधिकार कब प्राप्त हुआ? अगर आप ये क्वेश्चन गूगल पर सर्च करोगे तो बच्चों ये आएगा 1946। कितना आएगा? 1946। और यहां पर कोई भी ऑप्शन 1946 का नहीं है। एक 1945 है और एक 1948 है। तो यहां पर मैंने 1945 को रखा है क्योंकि ये 1946 के ज्यादा करीब है। तो यहां पर सी वाला ऑप्शन आप भरना 1945। अगला प्रश्न है, उग्र भीड़ ने वास्तील के किले पर धावा कब बोला? उग्र भीड़ ने वास्तील के किले पर धावा कब बोला? ठीक है, तो ये बोला था 14 जुलाई सत्रह सौ नवासी को। 14 जुलाई सत्रह सौ नवासी। यहां पर ये जो फोर्थ ऑप्शन है डी वाला आपको उत्तर ओएमआर शीट पर भरना है। ठीक है, वास्तील के किले पर जो घटना हुई थी क्रांति के समय, फ्रांस की क्रांति के समय, वो आपको लिखना है चौदह जुलाई सत्रह सौ नवासी। अगला प्रश्न है कि क्रांति से पूर्व, अगला प्रश्न पूछा गया बच्चों की क्रांति से पूर्व रूस की अधिकांश जनता का व्यवसाय मतलब काम क्या था, रोजगार क्या था? फ्रांस की क्रांति से पहले, रूस की क्रांति से पहले अधिकांश जनता का व्यवसाय या काम धंधा क्या था? तो ये था कृषि। सी वाला ऑप्शन आपको भरना है, कृषि। अगला है, किस देश ने द्वितीय विश्व युद्ध में परमाणु बम का प्रयोग किया? तो 1945 में हिरोशिमा नागासाकी पर जो परमाणु बम फेंके थे वो संयुक्त राज्य अमेरिका ने, तो बी वाला ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट होगा। कौन सा? संयुक्त राज्य अमेरिका। ये आपको ओएमआर शीट पर बी वाला गोला, बी वाला बबल फिल करना है बच्चों। अगला क्वेश्चन है, सेरेंगेटी राष्ट्रीय पार्क कहाँ है? सेरेंगेटी राष्ट्रीय पार्क कहाँ स्थित है? तो ये स्थित है तंजानिया में। यहाँ पर बी वाला ऑप्शन आप सेलेक्ट करेंगे। कौन सा सेलेक्ट करेंगे बच्चों? बी वाला ऑप्शन, तंजानिया में। सेरेंगेटी राष्ट्रीय पार्क कहाँ है? तंजानिया में। अगला प्रश्न है कि विश्व इतिहास में दर्ज सबसे बुरा अकाल किस देश में पड़ा था? तो विश्व के इतिहास में सबसे बुरा अकाल भारत में पड़ा था, ठीक है, जिससे हड़प्पा की सभ्यता का पतन हुआ था। यही अकाल विश्व का सबसे बुरा अकाल माना जाता है अभी तक। अगला प्रश्न है कि दक्षिण अफ्रीका में हाल ही में स्थापित लोकतंत्र के लोकतंत्र के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? तो दक्षिण अफ्रीका के लोकतंत्र के प्रथम राष्ट्रपति थे नेल्सन मंडेला। ए वाला ऑप्शन करेक्ट है। कौन सा? नेल्सन मंडेला। ए वाला आप यहाँ पर गोला फिल करेंगे। अगला है कि भारत का राष्ट्रपति चुने जाने के लिए न्यूनतम आयु कितनी होना चाहिए? 20 वर्ष, 35 वर्ष, 49 वर्ष या 45 वर्ष? तो इसका सही ऑप्शन है 35 वर्ष। भारतीय राष्ट्रपति, भारत का राष्ट्रपति बनने के लिए जो न्यूनतम आयु सीमा होनी चाहिए, इतनी उम्र उस प्रत्याशी को पूरी करना चाहिए, वो है 35 वर्ष। बी वाला आप ओएमआर में भरेंगे। अगला है गुआंतानामोबे। गुआंतानामोबे जेल कहाँ स्थित है? तो गुआंतानामोबे जो जेल स्थित है वो क्यूबा में है, ठीक है, रूस में नहीं है, अफगानिस्तान में नहीं है, अफ्रीका में नहीं है, कहां पर है? क्यूबा में। बी वाला ऑप्शन यहां पर आप भरेंगे। अगला है भारतीय नागरिकों के मौलिक अधिकारों का अंतिम रक्षक कौन होता है? भारतीय नागरिकों के मौलिक अधिकारों का अंतिम रक्षक कौन होता है? उच्चतम न्यायालय, राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री या राज्यपाल? इसका सही ऑप्शन है उच्चतम न्यायालय, या जिसे सर्वोच्च न्यायालय भी कहते हैं, कहेंगे, वो भारत के नागरिकों के मौलिक अधिकारों का अंतिम रक्षक होता है। उच्चतम न्यायालय, ए वाला आपको भरना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बंगाल की खाड़ी में स्थित केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है? बच्चों बंगाल की खाड़ी में स्थित केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है? चार ऑप्शन है, लक्षद्वीप, श्रीलंका, मालदीव या अंडमान निकोबार द्वीप समूह। तो इसका सही उत्तर है डी, अंडमान निकोबार द्वीप समूह। यहाँ पर डी वाला आप बबल ओएमआर शीट में फिल करेंगे क्वेश्चन नंबर 11 के लिए। अगला है कुल्लू घाटी किस राज्य में है? तो कुल्लू हम जानते हैं कि हिमाचल प्रदेश में है। कुल्लू हिमाचल प्रदेश में है, ए वाला सही है। भागीरथी किस नदी की मुख्य धारा है? तो भागीरथी गंगा की मुख्य धारा है, यहां पर डी वाला ऑप्शन आप भरेंगे।
कौन सा भरेंगे बच्चों? डी वाला आप लगाएंगे। भारत की जलवायु कैसी है? तो भारत की जलवायु उष्णकटिबंधीय मानसूनी है, तो यहां पर मानसूनी ऑप्शन दिया है, तो ए वाला आप ऑप्शन सही भरेंगे। गर्म नहीं है, ठंडी भी नहीं है, शुष्क भी नहीं है, कौन सी है? मानसूनी जलवायु है भारत की। अगला है कि जनसंख्या वृद्धि का कारण क्या है? गर्म जलवायु, मृत्यु दर घटना, मनोरंजन के साधनों में कमी, इनमें से सभी। तो इसका सही ऑप्शन है डी, इनमें से सभी। कौन सा है बच्चों? इनमें से सभी। अगला क्वेश्चन है कि उत्पादन के कारक कौन से हैं? भूमि, मजदूर, भौतिक एवं मानव पूंजी, इनमें से सभी। तो इसका भी आंसर हो जाएगा इनमें से सभी। अगला प्रश्न है कि विनिर्माण उद्योग किस क्षेत्रक में आते हैं? तो विनिर्माण उद्योग द्वितीय क्षेत्रक में आते हैं। बी वाला बबल आप ओएमआर में फिल करेंगे क्वेश्चन नंबर 17 का। स्वर्ण जयंती ग्रामीण रोजगार योजना कब शुरू की गई थी? स्वर्ण जयंती ग्रामीण रोजगार योजना कब शुरू की गई थी? तो ये शुरू की गई थी 1999 में, सत्तानवे में नहीं, 2001 में नहीं, 2003 में नहीं, कब? 1999 में। स्वर्ण जयंती रोजगार ग्रामीण रोजगार योजना। अगला है कि निम्नलिखित में से कौन सा उत्पादन का स्थिर साधन है? तो उत्पादन का स्थिर साधन है भूमि। क्या है बच्चों? भूमि। ए वाला ऑप्शन यहां पर आप भरेंगे, भूमि। नेक्स्ट है हमारे पास निम्नलिखित में से कौन सा, कौन सी गतिविधि प्राथमिक क्षेत्र की नहीं? तो प्राथमिक क्षेत्र में कृषि होती है, खनन होता है, उत्खनन भी होता है, लेकिन बैंकिंग ये प्राथमिक क्षेत्र की गतिविधि नहीं है। डी वाला सही उत्तर है क्वेश्चन नंबर 20 का। अब खंड ब में बच्चों 50 नंबर के लिखने वाले प्रश्न हैं, चलो देख लेते हैं। सबसे पहला प्रश्न है कि फ्रांस के इतिहास में 14 जुलाई का महत्व लिखो। 4 नंबर का प्रश्न नहीं आता तो आप कर सकते हैं बंजारों के रहन सहन का ढंग, रहन सहन के ढंग का वर्णन करो। ठीक है, प्रश्न संख्या 2, प्रत्यक्ष लोकतंत्र किसे कहते हैं? प्रत्यक्ष लोकतंत्र किसे कहते हैं? ठीक है, 4 नंबर का प्रश्न है, नहीं आता तो हम गणतंत्र दिवस यानी 26 जनवरी क्यों मनाते हैं? 26 जनवरी गणतंत्र दिवस हम इसलिए मनाते हैं क्योंकि हमारे देश का संविधान उस 26 जनवरी 1950 को लागू हुआ था, इसीलिए हम गणतंत्र दिवस मनाते हैं। अगला प्रश्न है कि मौसम और जलवायु में क्या अंतर है? 4-6 अंतर लिखेंगे, नहीं आता तो जनसंख्या वृद्धि को नियंत्रित करने के 4 उपाय लिखिए। जनसंख्या वृद्धि को नियंत्रित करने के 4 उपाय ये आपको जरूर पढ़ के जाना है। अगला क्वेश्चन है कि उत्पादन के कारकों का वर्णन कीजिए। उत्पादन के कारक क्या होते हैं? भूमि, श्रम, पूंजी। ठीक है, भूमि, श्रम, पूंजी, मजदूर, ये सारे उत्पादन के कारक होते हैं। मानव पूंजी निर्माण से क्या आशय है, इसकी, इसने भारत की कैसे सहायता की, केवल एक करना है, या तो ये या फिर ये। वर्णात्मक टाइप टू, लंबे प्रश्न, लॉन्ग आंसर, उत्तर डेढ़ सौ शब्दों में देना है। रूसी क्रांति का रूसी समाज पर क्या प्रभाव पड़ा, ठीक है, ये जरूर आपको पढ़ के जाना है। रूस की क्रांति और फ्रांस की क्रांति आपको जरूर पढ़ना है। अगला प्रश्न है कि जर्मनी में नाज़ीवाद की लोकप्रियता के प्रमुख कारण बताइए। अगला क्वेश्चन है छह नंबर में, लोकतंत्र के दो दोष बताइए। नहीं आता तो भारत में स्वतंत्र तथा निष्पक्ष चुनाव कराने के लिए क्या कदम उठाए गए हैं। जनसंख्या वृद्धि में, जनसंख्या वृद्धि से उत्पन्न होने वाली समस्याओं की व्याख्या कीजिए। एक से डेढ़ पेज, दो पेज लिखेंगे, छह नंबर का प्रश्न। अथवा नहीं आता तो किसी देश की अर्थव्यवस्था के लिए नदियां क्यों महत्वपूर्ण है, यह क्वेश्चन बार बार रिपीट होता है, आपको जरूर तैयार करना है कि किसी देश की अर्थव्यवस्था के लिए नदियां क्यों महत्वपूर्ण है। अगला प्रश्न है, भारत में गरीबी यानी भारत में निर्धनता के कारण बताइए। छह कारण लिख देना, छोटे छोटे दो दो लाइन लिख देना। नहीं आता तो आप अथवा में एक विकल्प है कि मानव पूंजी निर्माण में स्वास्थ्य की भूमिका स्पष्ट कीजिए। मानव पूंजी निर्माण में स्वास्थ्य की भूमिका। अब मानचित्र के प्रश्न, मानचित्र मिलेगा आपको एक भारत का एक विश्व का, तो आपको बताना है कि मानचित्र में इस चिन्ह से, ये देखो ये चिन्ह बना है, इस तरह का चिन्ह आप बनाएंगे। क्या शो करना है? फ्रांस, लिथुआनिया, चेकोस्लोवाकिया, पोलैंड और जापान। भारत के मानचित्र में आप गोदावरी को इस नदी से दर्शाएंगे, गोदावरी नदी को इस चिन्ह से दर्शाएंगे। पूर्वी तट पर स्थित एक पतन को इस चिन्ह से आपको शो करना है, उसका नाम भी लिखना है। सांभर झील को इस डॉट चिन्ह से दर्शाना है। चेन्नई नगर को इस त्रिभुज के चिन्ह, सॉलिड त्रिभुज के चिन्ह से दर्शाना है और चंद्रप्रभा अभ्यारण्य को इस चिन्ह से दर्शाना है। दर्शाना है, नाम भी लिख देना है वहां पर आप इसका अच्छे से। सो ये मानचित्र के प्रश्न थे। ये पूरा पेपर आपको मिल जाएगा हमारे टेलीग्राम चैनल पर। टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, सॉल्व करके जरूर जाना बच्चों। ये मॉडल पेपर है, अलग-अलग कोड के मॉडल पेपर आपको दे रहे हैं ताकि आपकी तैयारी अच्छी से अच्छी हो। अगर इसको सॉल्व करके जाते हो तो ये सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इसी से मिलता जुलता पेपर आएगा। सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। अगर कोड मिल जाता है तो बच्चों पेपर सेम भी आ जाता है, लेकिन ये नहीं कहा करो कि आपको सेम पेपर ही चाहिए। मॉडल पेपर है, प्रैक्टिस पेपर है, सॉल्व करके जाओगे, मेहनत करके जाओगे, पढ़ के जाओगे तो ये सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, आपके पेपर में आएंगे ही आएंगे, ठीक है। सो दो तीन मॉडल पेपर आप और सॉल्व करके जाओ तो 90-95% नंबर आपके आराम से आएंगे। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में और किसी इंपॉर्टेंट प्रैक्टिस पेपर के साथ। सारे practice paper, model paper important, अलग-अलग कोड के पेपर आ रहे हैं। टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में, इसका पीडीएफ मिलेगा, जाओ ज्वाइन कर लो और चैनल को सब्सक्राइब कर लो। यहाँ पर सारे मॉडल पेपर, सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पेपर आपको मिलने वाले हैं।